आज पॉंच नावंबर रविबार को वर्ल्ड कप 2023 का सबसे बड़ा मुकावला कोलकाता के इजन गाडन में खेला जाएगा आज भारतिय किर्केट टीम इस वर्ल्ड कप में अपना आच्मा मुकावला खेलने दच्छीन अफरिका के खिलाप उतरेगी अभी भारतिय किर्केट टीम इस वर्ल्ड कप में आप राजे है अभी तक भारतिय किर्केट टीम इस वर्ल्ड कप में 7 मुकावला खेली है और 7 मैच जित कर 14 अंग के साथ पॉइंटेवल में नम्मर वन बनी हुई है तुआहीं दच्षीन अफरीका की टीम भी शांधार फ़़ में है दच्षीन अफरीका की टीम इस वॉल्ल कप में अभी तक सात मुकाबला खेली है और उसमें सिर्फ एक मैँच में उसे निदर लैंड के खिलाप आर का सामना करना पर है साथ में 6 मैच जीत कर दच्छीन अफरिका की टीम अभी पॉइंट टेवल में दूसरी अस्थान पर है लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि दच्छीन अफरिका की टीम 6 मैच जीती है जिसमें 5 मैच एक तरफी अंदाज में जीती है आश्चेलिया जैसी टीम को भी दच्छीन अफरिका ने एक तरफी अंदाज में इस्टनामेंट में हराया है सिर्फ पाकिस्तान की टीम ही दच्छीन अफरिका को थोरी सी टक कर दे पाई इसलिए आज जब भारत की टीम दच्छीन अफरिका के खिलाब इडन गाडन में उत्रेगी तो यह मुकाबला रोमांच से भरा होगा अभी तक अंतराश्टी अस्तर पर भारत और दच्छीन अफरिका के बीच 90 वंडे मुकाबले खेले गए हैं जिसमें दच्छीन अफरिका का पलगा भारी है 90 में 50 वंडे में दच्छीन अफरिका को जीत मिली है जबकि 37 वंडे में भारत को जीत मिली है तो वहीं भारतिय टीम दो मैच में ही दच्छीन अफरिका की खिलाब जीत हासिल कर पाई है लेकिन आज भारतिय क्रिकेट टीम जब अपने घरेलू दर्सकों के बीच दच्छीन अफरिका के खिलाब उतरेगी तो भारत के जीतने की संभावना सबसे अधिक है आज इडन गार्ण में बारिस का पुरवन मौन नहीं के बराबर है इसलिए आज यह मुकाबला पुरा का पुरा खिला जाएगा आज भारत और दच्छीन अफरिका के बीच इडन गार्ण में यह मुकाबला भारतिय समय नुसार दो फ़र दो बजी आरम होगा इसके लिए टॉस एक बज़ कर 30 मिनट पर उचाला जाएगा और इस मैच को आप TV और मोबाइल दोनों जगह बिलकुल फ्री में देख सकते हैं होट अस्टार पर आप इसकी लाइब अस्टिविंग बिना सब्सक्रिशन चार्ज के देख सकते हैं तो वहीं दीडी अस्पोर्ट पर इस मुकाबले को लाइट देख सकते हैं लेकिन दीडी अस्पोर्ट पर वही लोग इस मुकाबले को देख सकते हैं जिनके पास फ्री डिस connection है